हे हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे बिटकॉइन के बारे में, साथ ही हम यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे Cardano के बारे में, क्योंकि एक्जैक्टली Cardano के प्राइस के अंदर भी हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है। और अलॉन्ग विद that हम यहाँ पर डिटेल्स में डिस्कस करेंगे SHIBA INU COIN के बारे में। तो क्या SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर भी हमें एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिल सकता है यानी, एंड मेरे हिसाब से SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर थोड़ा मूवमेंट हमें जरूर से देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आगे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हो सकता है। एंड यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे Gala के बारे में, क्योंकि कल रात को अगर आपने देखा होगा कि Gala के प्राइस के अंदर समवेयर अराउंड हमें जो है यहाँ पर 90% के आसपास जो है Gala के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला है। यहाँ से अगर आप मिलाओगे तो समवेयर अराउंड 90.39% का मूवमेंट जो है हमें Gala के प्राइस के अंदर देखने को मिला है। तो इसके ऊपर भी पूरा डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो फिर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो। बाकी अगर पहली बार चैनल पर विजिट करो, मेक श्योर अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना चाह रहे हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया, वहां से जाकर आप जरूर से ज्वाइन भी कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आप बिटकॉइन के प्राइस को देखोगे तो यहाँ पर Gala हो या फिर Cardano की बात हो, किसी भी कॉइन के अगर आप प्राइस को देखोगे तो हर एक कॉइन के प्राइस के अंदर हमें मूवमेंट देखने को मिला है, जस्ट because हमें बिटकॉइन के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला था। तो बिटकॉइन के प्राइस के लिए अभी इस टाइम पे फॉर now bitcoin के प्राइस हमें देखने को मिल रहा है 17,200 के आसपास। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ही मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि अभी इस टाइम पे जो भी मूवमेंट देखने को मिल रहा है, ये जो मूवमेंट है ये सस्टेनेबल मूवमेंट नहीं रहेगा ज़्यादा टाइम के लिए। ठीक है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी का मूवमेंट है जहाँ पर आप जो है यहाँ पर किसी भी ऑल्ट के अंदर अगर आपने एंट्री लिया होगा, वहाँ पर अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो मेरे हिसाब से आपको अपना प्रॉफिट को जरूर से बुक कर लेनी है। ठीक है, एग्जैक्टली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर प्राइस के लिए अभी इस टाइम पे जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है 17,200 के आसपास, एंड ये जो जोन है 17,200, इसी जोन के आसपास प्रीवियसली ऑलरेडी हमें प्राइस के लिए मल्टीपल टाइम्स रेजिस्टेंस देखने को मिला है। ये जो जोन है ना, इसी जोन को अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी यहाँ पर पहले भी हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था, and after taking resistance from that zone यहाँ से हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला। फिर से प्राइस जो है यहाँ पर एक साइडवेज कंडीशन के अंदर प्राइस ने मूव किया, बट यहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस होने के कारण हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला है। अभी इस टाइम के लिए फॉर now price के अगर आप मैं यहाँ पर वॉल्यूम के साथ ना आपको कंपैरिजन करके दिखाऊं तो यहाँ पर ये जो जोन है, इस जोन से ब्रेकआउट लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है, अनटिल एंड अनलेस अगर यहाँ पर हमें जो है वॉल्यूम ज़्यादा देखने को ना मिले, तब हमें जो है यहाँ से कोई भी ब्रेकआउट, सक्सेसफुल ब्रेकआउट देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, अगर यहाँ पर एक अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ इसी जोन को अगर बीटीसी ब्रेक करता है, that means कि यहाँ से हमें फर्दर प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो इस टाइम पे अगर आप यहाँ पर एंट्री लेने का सोच रहे हो या फिर अगर आपने ऑलरेडी किसी भी ऑल्ट के अंदर एंट्री ले लिया है, तो मेरे हिसाब से राइट now बहुत सारे ऐसे भी ऑल्ट्स है जो अब इस टाइम पे और भी ऊपर आपको जाता हुआ दिख सकता है, बट आपको जो है अभी इस टाइम के लिए फॉर now stop loss का यूज जरूर से करनी है। एंड मेरा यहाँ पर अभी इस टाइम पे यही होगा कि इस टाइम पे बिटकॉइन के प्राइस जो है यहाँ पर जिस जोन के आसपास अभी इस टाइम पे बिटकॉइन के प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है, इसी जोन को ब्रेक इजीली कर सकता है। तो इजीली ब्रेक करने के लिए बिटकॉइन के प्राइस के लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है, इसी ट्रेंड लाइन के आसपास बीटीसी को अगर नीचे आता है तो इसी ट्रेंड लाइन को प्राइस को सस्टेन करना पड़ेगा। अगर प्राइस इसी ट्रेंड लाइन को सस्टेन नहीं कर पाता है दैट मीन्स कि हमें यहाँ से फर्दर और भी ड्रॉप डाउन देखने को मिल सकता है, जो कि हमें नेक्स्ट सिक्सटीन थाउजेंड सेवनटीन थाउजेंड के आसपास एंड आफ्टर दैट हमें सिक्सटीन थाउजेंड के जो जो जोन है इन जोन्स के आसपास भी बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिल सकता है। तो अगर ये जो ट्रेंड लाइन होगा, जिस ट्रेंड लाइन को मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिप ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करके रखा हुआ है, तो मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाए, ताकि आप इजीली समझ पाओ इस चीज़ को। तो ये जो स्ट्रिप ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है, तो इसी स्ट्रिप ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर आप देखोगे तो पहले भी हमें एक बार सपोर्ट देखने को मिला है and after taking support from that zone यहाँ से प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला है। तो अब इस टाइम पे प्राइस अगर यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद फिर से प्राइस नीचे आता है तो प्राइस के लिए ये जो स्ट्रिप ट्रेंड लाइन है, इसी स्ट्रिप ट्रेंड लाइन के ऊपर प्राइस को सपोर्ट अपना सस्टेन करना पड़ेगा। अदरवाइज यहाँ पर सपोर्ट सस्टेन नहीं होता है तो फर्दर हमें प्राइस के अंदर और भी ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से प्राइस यहाँ से जो है थोड़ा फेक आउट लेके थोड़ा ऊपर जा सकता है, बट यहाँ पर वॉल्यूम आना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर अच्छा खासा वॉल्यूम कुछ सिमिलर काइंड ऑफ इस तरीके से वॉल्यूम हमें देखने को मिलता है इसी जोन के आसपास, तो यहाँ से फर्दर हमें जो है बिटकॉइन के प्राइस 17,400 एंड 17,600 के आसपास हमें देखने को मिल सकता है। मेरा एक्सपेक्टेशन यही है कि 17,400 17,600 के आसपास बिटकॉइन के प्राइस हमें देखने को मिल सकता है। उससे ऊपर अभी इस टाइम पे मैं उतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। होप सो कि आपको यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस के लिए समझ में आ गया होगा कि एक्जैक्टली बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। एंड सेकंड फैक्टर ये है, अगर आपको नहीं पता है, जब भी एक यहाँ पर इसको आप नोट डाउन करके भी कहीं पे भी रख सकते हो, आप जब भी किसी भी कॉइन के अंदर एंट्री लेने के लिए जाओ तब आप सबसे पहले ये देखो कि एक्जैक्टली बिटकॉइन का जो डोमिनेंस है वो अब इस टाइम पे क्या कर रहा है। अगर डोमिनेंस नीचे आ रहा है दैट मीन्स कि हमें ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो BTC.D यहाँ पर आपको ट्रेडिंग व्यू में सर्च करनी है। सर्च करने के बाद अगर आपको दे, देखने को मिलता है कि एक्जैक्टली डोमिनेंस नीचे आ रहा है, दैट मीन्स कि क्या होगा कि ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो अब इस टाइम पे डोमिनेंस नीचे आ रहा है, दैट्स वाई हमें जो है ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला। अगर आप बैक टेस्टिंग के लिए देखोगे ना तो एक्जैक्टली यहाँ पर मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाऊँ तो यहाँ पर यहाँ से डोमिनेंस का गिरना स्टार्ट हुआ, तो यहाँ से जब से डोमिनेंस का गिरना स्टार्ट हुआ तब से हमें जो है ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला है, ठीक है। तो चलिए फिर हम बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर हमारा ऑल्ट्स कॉइन के बारे में। जैसे कि Gala के ऊपर अगर आप बात करोगे ना तो Gala का कुछ गेम लॉन्च हो रहा है, तो गेम लॉन्च हो रहा है दैट मीन्स कि अभी इस टाइम पे Gala बहुत सारे ऐसे Gala गेम्स लॉन्च करेगा जिसके कारण हमें Gala के प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है। एंड Gala ने ये जो चैनल था ना, एक चैनल के अंदर मूव कर रहा था जहां पर ऊपर वाला जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड लाइन पे हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था। सबसे पहले तो यहाँ पर हमें एक बार रेजिस्टेंस देखने को मिला। After taking resistance from that zone यहाँ से हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला। इसी जोन के आसपास भी हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला। After taking resistance from that zone यहाँ से भी हमें फिर से प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से जो हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला और यहाँ से प्राइस ने एक अच्छा खासा मूवमेंट लगाई और ये जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद ही प्राइस यहाँ पर बुलिश हो गया था और उसके बाद लगातार हमें प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो Gala के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा जो कि एक मेजर रेजिस्टेंस होगा Gala के लिए 0.03882 के आसपास, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ ताकि आप जो है अपने अकॉर्डिंग जो है इस चीज़ को देख पाओ, 0.03822 के आसपास, ठीक है। तो ये जो जोन होगा 3822, यहाँ पर इसी जोन के आसपास हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। अगर Gala इसी जोन को ब्रेक कर लेता है एंड मेरे हिसाब से अभी इस टाइम पे जैसे Gala ने ये जो कैंडल बनाया है ना तो रेजिस्टेंस के पास, तो इसी कैंडल के बाद जो है यहाँ पर अभी इस टाइम पे अगर आप देखो तो ये जो कैंडल फॉर्म हो रहा है इसके चलते हुए Gala इजीली इसी जोन को ब्रेक कर सकता है एंड लेटर हमें प्राइस जो है समवेयर अराउंड 0.04388 के आसपास देखने को मिल सकता है। अगर आप गाला को शॉर्ट करने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से इसी जोन के आसपास आप अपना एक शॉर्ट पोजीशन बना के रख सकते हो एंड जस्ट अबव दिस आपको अपना स्टॉप लॉस लगा देनी है, ठीक है। इसमें स्टॉप लॉस आपको ज़्यादा बड़ा नहीं रखनी है, जस्ट बिकॉज यहाँ से प्राइस अगर ऊपर जाता है तो इसी जोन को अगर प्राइस ब्रीच करता है यानी कि ब्रेक करता है तो लेटर हमें यहाँ से प्राइस के अंदर फर्दर एक अच्छा खासा मूवमेंट ईजिली देखने को मिलेगा। होप्स हो कि आपको यहाँ पर गाला के बारे में समझ में आ गया होगा एंड मैं इसको फिर से रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके लिए भी थोड़ा यहाँ पर ईजी हो जाए। सबसे पहले गाला के लिए एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा जो अभी उस रेजिस्टेंस के आसपास अप्रोच कर रहा है zero point three eight double two के आसपास एंड लेटर ऑन जो हमें और एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा वो होगा समवेयर अराउंड zero point four three zero point zero four three double four के आसपास, ठीक है। तो चलिए फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर अडा के बारे में यानी Cardano. तो Cardano की अगर आप देखोगे तो प्राइस को यहाँ पर Cardano एक फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है एंड जब बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें ड्रॉप डाउन देखने को मिला एंड बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर भी ड्रॉप डाउन देखने को मिला, तब हमें Cardano के प्राइस के अंदर भी एक अच्छा खासा ड्रॉप डाउन देखने को मिला है। अब इस टाइम पे Cardano के प्राइस अप्रोच कर रहा है अपना जो मेजर रेजिस्टेंस है zero point double three four two four के आसपास, इसी जोन के आसपास Cardano के लिए एक रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है कि Cardano इसी जोन के आसपास एक रिएक्ट करे। अगर यहाँ से Cardano को रिएक्शन मिलती है यानी कि रिजेक्शन मिलती है तो यहाँ से Cardano थोड़ा थोड़ा देर के लिए हमें प्राइस के अंदर थोड़ा मूवमेंट यहाँ पर डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा एंड लेटर ऑन यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो Cardano के प्राइस के अंदर जो भी मूवमेंट हो रहा है ना एक्जैक्टली अगर आप देखोगे तो Cardano एक ऐसा ओल्ड कॉइन है जिसका फंडामेंटल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है और जिसका प्राइस समवेयर अराउंड टू डॉलर के आसपास जो है यहाँ पर ऑलरेडी ट्रेड कर रहा था और यहाँ से हमें price somewhere around zero point two four zero one three US dollar के आसपास भी देखने को मिला है। तो अभी इस टाइम के लिए फॉर now Cardano के प्राइस के अंदर भी हमें थोड़ा मूवमेंट इजीली देखने को मिल सकता है। एंड अगर आप शॉर्ट पोजीशन के लिए देख रहे हो तो शॉर्ट पोजीशन के लिए मेरे हिसाब से आपको इसी जोन को कंसीडर नहीं करनी है जो कि है zero point zero point double three five nine two के आसपास। इस जोन को Cardano इजीली ब्रेक कर सकता है या फिर इसी जोन के आसपास जो है प्राइस एक्यूमुलेट हो सकता है और उसके बाद जो है एक ही कैंडल के साथ प्राइस इसी जोन को हिट कर सकता है जो कि होगा zero point four one double six seven के आसपास, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा टाइम लग सकता है, ये वन डे का चार्ट है तो वन डे के चार्ट के अंदर आपको क्लियरिटी ज़्यादा मिलेगा, इसलिए मैं आपको वन डे के चार्ट के अंदर बता रहा हूँ। तो अब इस टाइम के लिए फॉर now आप थोड़ा वेट एंड वॉच जरूर से कर सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर SHIBA INU COIN के बारे में। तो एग्जैक्टली इस टाइम पे देखोगे तो हर एक कॉइन के प्राइस के अंदर हमें मूवमेंट देखने को मिला है, बट शिबा एक ऐसा कॉइन है जिसके अंदर अभी तक हमें कोई भी यहाँ पर मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। कोई भी इन द सेंस प्राइस के अंदर जैसे कि Cardano हो गया, गाला हो गया, इन कॉइन्स के अंदर हमें एक अच्छा सा मूवमेंट देखने को मिला है, बट शिबा के प्राइस के अंदर अभी तक कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। बट ये जो मूवमेंट है ये मूवमेंट हमें बहुत जल्द शिबा के प्राइस के अंदर देखने को मिल सकता है। तो एग्जैक्टली ये जो मूवमेंट हमें बहुत जल्द क्यों देखने को मिल सकता है वो हम डिटेल्स में बात कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो जोन है zero point five time zero eight five zero, इसी जोन के आसपास शिबा के लिए ना एक इंपॉर्टेंट मेजर रेजिस्टेंस था। इसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जब SHIBA INU COIN ने इसी रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक किया था, after breaking that resistance zone यहाँ से प्राइस के अंदर हमें ड्रॉप डाउन देखने को मिला। और अभी इस टाइम पे प्राइस ने यहाँ पर सक्सेसफुली ये जो मेजर रेजिस्टेंस जोन था Zero point five time zero eight double five के आसपास इसी जोन को ब्रेक किया and after breaking this zone यहाँ पर अपना सपोर्ट को भी कंफर्म कर लिया है, ठीक है। तो ये जो दोनों कैंडल्स है ना, इन कैंडल्स को मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो ये जो दोनों कैंडल्स है, इन कैंडल्स को अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली यहाँ पर जो है हमें प्राइस के लिए कंफर्मेशन देखने को मिल गया है कि यहाँ पर प्राइस ने इसी जोन के अबव अपना सपोर्ट को सस्टेन कर लिया है, ठीक है। तो अब इस टाइम पे के लिए for now Shiba Inu coin के लिए जो टारगेट्स मेरे हिसाब से जो टारगेट्स होने चाहिए वो सबसे पहला जो टारगेट होगा वो होगा समवेयर अराउंड हमें यहाँ से इसी जोन के आसपास जो कि है zero point five time zero nine zero eight के आसपास एंड लेटर ऑन हमें प्राइस जो है इसी जोन के आसपास भी देखने को मिल सकता है जो कि है zero point five time zero nine four six के आसपास। जैसे कि अभी इस टाइम पे जहाँ पर प्राइस चल रहा है इसी जोन से हमें six point seven one percent का मूवमेंट शिबा के प्राइस के अंदर इजीली देखने को मिल सकता है एंड फर्दर हमें प्राइस के अंदर और भी मूवमेंट देखने को मिलेगा if BTC did well, यानी कि बिटकॉइन का प्राइस अगर 17,400 के अबव जाता है तो शिबा के प्राइस यहाँ से हमें समवेयर अराउंड इन जोन्स के आसपास भी देखने को मिल सकता है जो कि zero point four nine zero double one six के आसपास भी हमें देखने को मिल सकता है। ये चीज़ मैं आपको बार बार इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अब इस टाइम पे Shiba might be might break this zone जो कि है zero point five time zero nine four nine के आसपास। तो इस चीज़ को भी आप अपने पास नोट डाउन करके भी रख सकते हो, ठीक है। होप सो कि आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी डाउट या फिर कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन के अंदर भी आप मुझे जरूर से बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए।